Hello friends, आज हम बात करेंगे working capital cycle के बारे में, working capital cycle को कैसे calculate करते हैं, इसके लिए हमारे पास कुछ actual balance sheets हैं, एक firm की, तो इस firm से जो relevant figures हैं, जो ज़रूरी figures हैं, इस balance sheet से वो हम उठा के इस excel sheet में भरेंगे और हमें पता चलेगा कि इस firm का working capital cycle पिछले दो सालों का क्या रहा है, इस से हम बात कर लेते हैं, working capital cycle आखिर होता क्या है, working capital cycle का मतलब होता है कि कोई firm जब काम कर रही है, तो उसे पहले मा लीजेगे एक unit है, जो की manufacturing line में है, अब वो सबसे पहले क्या करेगी, सबसे पहले raw material purchase करेगी, इसमें उसको cash लगेगा, वो cash को लगाकर raw material purchase करेगी, raw material से वो SIP म convert करने के बाद finished goods में convert होगा, finished goods में convert होने के बाद में ये, जो वो माल तयार करेगी, वो market में जाएगा sales के लिए, sales होने के बाद जरूरी नहीं है, कि सारी की सारी sales cash में हो जाएं, हो सकता है, कुछ debtors भी create हो, कुछ माल उधार में भी बेचना पड़े, कुछ trade receivables create हो, अब sales होने के बाद में receivables create होए, और receivables ने कुछ समय के बाद, जैसा भी buy और seller के बीच में agreement होता है, उसके हिसाब से receivables ने कुछ समय के बाद payment किया, और ये वापस cash में convert हुआ, तो कहनी यहाँ cash से शुरू होती है, शुरू होती है, जब एक unit from material purchase करती है, और finally, जब receivables से cash आ जाता है, तो ये जो पूरा period होता है, cash से वापस cash में पहुचने तक, इसे ही working capital cycle ये cash conversion cycle कहा जाता है, अब इसमें होता क्या है, हमें working capital cycle कैसे calculate करना है, आसान भाषा में हम समझ लेते हैं, पहले working capital cycle के लिए हमें क्या करना है, कि मान लीजिए कि कोई firm जो है, वो raw material purchase करती ह है, उसके बाद raw material से SIP बनाती है, SIP से finished goods बनाती है, इस पूरे period में मान लीजिए कि 15 दिन लग जाते हैं, इसके बाद इस माल को वो अपने distributors के पास भीचती है, और retailers के पास भीचती है, और इस पूरी प्रक्रिया में यानि transportation में और दो दिन का समय खर्च हो जाता है, तो हो गए total 17 दिन, 17 दिनों के बाद में मान लीजिए कि ये माल बिका, और बिकने के बाद receivables ने जब जो receivables हैं, यानि कि जो debtors हैं, उन्होंने जो पैसा दिया, मान लीजिए कि 30 दिन में वो पैसा दिया, तो हुआ क्या, 17 दिन और 30 दिन, ये total number of days हो गया, 47 days, तो इसका हो सकता है, वो ये कि हो सकता है, जब ये raw material को purchase कर रही है, तो जिन से ये purchase कर रही है, वहां से भी उसको credit पे माल मिल जाता है, यानि कि उसे तुरंथ उसमें cash देना नहीं पड़ता, for example, इसको 15 दिन का credit अपने supplier से मिल जाता है, तो क्या होगा, इन 47 days में से हम 15 days और minus कर कि अब actually एक ऐसे calculate होता है, उसको समझ लेते हैं, चलिए, अब हमारे पास एक Excel sheet है, हम इसमें क्या करेंगे, यह यहां तक, यह जो आई वाली row है, opening stock से लेके closing returns तक की जो row है, यह हम यहां पर हम figures को fill करेंगे, पिछले 2 साल की, और इसके नीचे, यह जो blue वाले जितने भी fonts देख रहे हैं, हमको cost of goods sold से लेके debtor collection period तक और साथ-साथ working capital cycle यह अपना आप calculate होकर आ जाएगा, चलिए, चलते हैं balance sheet की तरफ, इससे पहले एक चीज़ और देख लें, कि यहां यह जो reference लिखी हुई है, इसका मतलब है कि आपको यह जो figure है, वो मिलेगी कहां से, for example, हम यहा पर 2021-22 का opening stop, तो यह कहां मिलेगा, हमें financial year 2021-22 के P&L में जाना है, और हमें वहां पर opening stop मिल जाएगा, ऐसे ही purchases के लिए, other direct cost के लिए, sales के लिए, closing stop के लिए, इस सभी के लिए हमें उस particular financial year के P&L में जाना है, और हमें वो figure मिल जाएगी, अब इसके बाद हमें चाहिए figures कि सी कि हमें चाहिए opening creditors, closing creditors, opening debtors और closing debtors, creditors जैसा हम सब जानते हैं, creditors होता है, जिससे भी unit उधार पर माल ख nostalgia है, वो होते है creditors, और जिनको उधार पर माल बेचती है, वो होते है creditors, debtors को trade receivables भी कहा जाता है और creditors को trade payables भी कहा जाता है तो opening debtors, opening creditors की जो figure है वो हमें पिछले साल की balance sheet में मिलेगी मतलब क्या हुआ कहने का कि अगर हम 21-22 के figures यहां feed कर रहे हैं तो जो financial year 2021 की जो balance sheet होगी उसमें हमें creditors को जो figure है वो यहां पर feed करनी है वो क्योंकि 21-22 के लिए opening creditors की figure बन जाएगी closing creditors की figure हमें 21-22 की balance sheet में मिलेगी ऐसे ही opening debtors की figure, opening debtors का मतलब हो जाता है जो साल 2021 का closing debtors की जो figure है, receivables की जो figure है वो बन जाएगी इसके लिए opening debtors की figure और closing debtors की figure हमें इसी साल की balance sheet में मिल जाएगी तो इस तरह से हमें अगर हमें इन दो सालों के working capital cycle निकालनी है cash conversion cycle निकालनी है तो हमें basically 3 सालों के financials चाहिए होंगे 3 सालों की balance sheet पेंडल चाहिए होंगे वो 3 साल कौन कौन से हैं 21, 22 और 22 से सो हैं इसके अलावा 21, 22 से ठीक एक साल पहले यानि की हमें 2020, 21 के भी financials चाहिए होंगे तो 2020, 2021 और 2022 तेस ये 3 साल के अगर financials हमारे पास available हैं तो हम ये working capital cycle calculate कर सकते हैं चलिए अब हम बढ़ते हैं balance sheet की तरफ पहले हम देखते हैं कि हमरे पास कौन कौन से balance sheets available है हमरे पास ये है 2021 की balance sheet ये एक actual balance sheet है जैसा कि हमें अपने banks में देखने के लिए मिलती है या अपने clients से देखने के लिए मिलती है ये है 2021, ये है 2022 की balance sheet और ये है 2023 की balance sheet चलिए, शुरुआत करते हैं 2021 से 2021 से हमें क्या figures चाहिए है 2020 से हमें केवल दो ही figure क्या विश्कत निए वह है क्रेटर्स की figure और डेटर्स की figure जो हम यहां से यहां पर input करेंगे तो 2021 में जो ग्रेटर्स की figure थी वो हमें कहा मिलेगी? वो हमें मिलेगी liability side में यह देखे यह है आपके крेटर्स की figure जो की 31 मार्ट 2021 को पर हम के कितने creditors थे तो यह हमें figure यहां put करनी है इसे हम यह rupees में figure है हम वहां आपनी excel में इसे lakhs में put कर सकते हैं तो यह बनता है 55.01 lakh तो हम क्या करेंगे यहां opening creditors में डालेंगे 55.01 ऐसे ही debtors की जो figure है वो हमें मिलेगी asset side में asset side में हमें यह दिखाई दे रहा है sundry debtors और इसका जो figure है वो है 89.53 lakh तो 89.53 को हम put करेंगे यहां opening debtors में .53 चलिए अब हम चलते हैं हमारा जो इस balance sheet का जो काम था उकिवल इतना ही था तो हम इस balance sheet को अब हम close कर सकते हैं हम अब चलते हैं 2022 की balance sheet की तरफ तो 2022 की balance sheet से हमें क्या-क्या figures चाहिए देख लेते हैं अब उपर से शुरू करते हैं सबसे पहले हमें चाहिए opening stock तो opening stock के लिए हमें जाना है प्येंडल में तो प्येंडल में चलते हैं प्येंडल के नीचे हमें मिलेगा यह आपका trading and प्येंडल account इसके अंदर जो opening stock की figure है वह आपको यह दिखाई दे रही है यह तो इस विगर को में वहाँ डालेंगे तो वह बन जाती है दो टू पॉइंट फाइफ सिक्स लाक तो टू पॉइंट फाइफ से हम यहां डालेंगे opening stock में तू पॉइंट फाइफ सिक इसके बाद हमें फिगर हो गई 1111.19 इसके बाद है अदर डारेक्ट कॉस जो होता है वो क्या होता है ग्रॉस कॉफिट के पहले और पर्चिजिस को छोड़के जो जो भी कॉस इंवाल्वड है वो सब डारेक्ट कॉस्ट का पार्ट होती है जैसे कि हमें यहां वेजिस दिखाई दे रहा है य फिगर को डालेंगे डारेक्ट कोस्ट में तो वह हो जाएगी यहां पर 11.36 अब हमें चाहिए सेल्स की फिगर हमें यह दिखाई दे रही है कि फिनांशल एयर एकिस बाइस में उस यूनिट ने टोटल कितनी सेल्स या रेविन्यू जनरेट किया तो यह फिगर को हम लाक में डालेंगे तो यह है 1242.02 लाक तो यह हो जाएगा 1242.02 इसके बाद है closing stock, closing stock की figure ठीक इसके नीचे है यह है 2.60 तो यह हम डालेंगे यहां पर 2.60 इसके बाद हमें चाहिए closing creditors और closing debtors की figure यानि कि हम अब इसी साल की balance sheet में चलते हैं यहां पर जो भी हमें creditors और debtors की figure मिलेगी वो हम वहां पर feed करेंगे तो यहां पर creditors की figure आपको यह दिखाई दे रही है यह है creditors की figure 93.53 लाक तो यह हम put करेंगे यहां पर closing creditors में 93.53 में और closing debtors की जो figure है वो यह है 120.26 लाक तो यह हम put करेंगे यहां पर इस तरह से इस तरह से हमारा 212 की पूरी feeding हो चुकी है और अब ह देख सकते हैं कि इसमें हमारा working capital cycle कालकुट को होकर आ रहा है seven days इसका मतलब क्या हुआ कि इस firm को अपने cash को वापस cash में convert करने के लिए केवल साथ दिन का समय लगता है चलिए इसी तरह से हम 22-23 का भी working capital cycle कालकुट कर लेते हैं उसके लिए अब हमें क्या-क्या चाहिए सबसे पहले हमें दो figures उठानी होंगी मार्च 22 वाली balance sheet से वो कौन-कौन सी figure है वो है जो की 23-23 के लिए opening credit or opening debtors की figure बनती है तो जो financial year 21-22 की balance sheet में जो closing creditors की figure थी वो बन जाएगी यहा opening creditors और ऐसे ही जो यहा closing creditors की figure थी वो बन जाएगी opening debtors तो हम क्या कर सकते हैं ? सिंपली यहांसे ही इस figure हो उठाके यहां डाल सकते हैं तो opening creditors हो गया opening stock, तो opening stock की figure मिलीगी हमें P&L के अंदर, तो नीचे चलते हैं, opening stock की figure हमें यहाँ दिख रही ही है, यह है 2.60 लाग, हम चाहें, तो जो पिछले साल का closing stock था, वो ही यहाँ opening stock बनेगा, obviously, तो हम चाहें यहाँ से भी भर सकते हैं, इसको जो 2.60 यहाँ हमको दिख रहा आता, चाहें हम 22 से इसके financial से भर सकते हैं, तो 2.60 हमने डाला यहाँ पर, इसके बाद हमें चाहिए purchases, purchases हमें दिख रही है, यहाँ पर, यह है purchases की figure, 1020.72 कह सकते हैं, इसको हम लाक में, तो यह हम भरेंगे यहाँ पर, अब है other direct cost, तो other direct cost में इस बार हमें दिखाई दे रहा है, electricity expenses, trade expenses, और wages, हम क्या करेंगे, इन तिनों का total करेंगे, तो इन तिनों का total जो है, तो हम यहीं पर कर सकते हैं, यहाँ पर हम डालेंगे क्या, यहाँ पर हम करेंगे plus का sign, और लेंगे हम सबसे पहले electricity expenses हैं, जो कि हैं 6.43, plus trade expenses हैं 43.37, और wages है 14.79, इन तिनों का total हो जाता है, 64.59, तो इस तरह से total direct cost जो बनी, financial year by stage के लिए वो बनी, 64.59 लाक, इसके बाद हमें डालनी है sales revenue के figure, वो हमें दिख रही है, यहाँ पर, यह है हमारी 23s की sales, यह revenue, यह है 1186.75, तो यह हम डालेंगे यहाँ पर, इसके बाद है closing stock, closing stock की figure ठीक, इसके नीचे हैं हमारे पास, यह है 1.51 लाक, तो वो हम डालेंगे यहाँ पर, 1.51, इसके बाद है closing creditors और closing debtors की figure, जो हमें मिलेगी 22s की balance sheet में, तो 22s की balance sheet की तरफ चलते हैं, 22s की balance sheet में हमें current liability इसके अंदर मिलेगी creditors की figure, यह है creditors की figure, यहाँ पर, तो इसे हम लाक मिलेख सकते हैं, 129.78, तो यह figure आजाएगी यहाँ पर, 129.78, इसके बाद है closing debtors, closing debtors हमारे, यह जो summary debtors की figure है, यह वाली, यह figure हम वाँ put करेंगे, यह है 198.28, यह figure आजाएगी यहाँ पर, इस तरह से अब हमें सादी figures feed हो चुकी है, और working capital cycle जो निकल कर आ रहा है, वो आ रहा है 10 days, तो अब हम देख सकते हैं, कि इस firm का जो working capital cycle है, वो 7 दिन से बढ़कर 10 दिन हो गया है, यानि कि इस firm ने 21-22 में जो cash का conversion था इसका, वो 7 दिन में हो जा रहा था, वहीं 22-22 में बढ़कर 10 दिन में हुआ, तो अब यह फर्क क्यों हुआ, अब इस पर थोड़ा analysis कर लेते हैं, इसमें किता तीन चीज़ों से working capital cycle निकलती है, जैसे कि मैंने यहां दिखाया हुआ है, यह working capital cycle जो होता है, वो होता है, stock holding period, और stock holding period में हम add करते है, debtors collection period, और इसमें से minus करते है, creditors payment period, इसका क्या मतलब हुआ, मतलब हुआ कहने का कि इस firm को कितने दिन का stock hold करना पड़ता है, उसके बाद कितने दिन में debtors इसका on and average payment कर रहे हैं, यानि जिनको यह माल बेशता है, उधार पर, वो लगभग कितने दिन में इसका उधार चुका रहे हैं, और इसको खुद कितने दिन का उधार market से मिल जात करता है, अमरी inventory purchase करता है बाजार से, तो वो होता है creditors payment period, तो stock holding period में हम add करेंगे debtors collection period, और debtors collection period में से offer इसमें से minus करेंगे creditors payment period, तो हमें निकल कर आता है working capital cycle, तो stock holding period जो हम देख रहे हैं, 21-22 में भी एक दिन का था, और 22-23 में भी एक ही दिन का था, इसका मतलब क्या है, कि stock holding period तो इसका बहुत ही nominal है, बहुत ही कम है, बहुत ही fast moving inventory है इस firm की, ये firm अपने पास जाद अख समिक inventory रखती नहीं है, और ये चीज़ हमें यहां से भी दिखाई दे रही है, यहां पर 21-22 में इसके पास जो stock था, लगबग धाई लाग का ही stock था, और जबकि इसका जो sales थ लगबग यहां पर 12-12 करोड थी और यहां पर लगबग सारी 11 करोड थी, इसका मतलब जो stock अपने पास है, वो firm जादा रखती नहीं है, इस stock में जादा पैसा नहीं फसाती है अपना ये, अब हम आ जाते हैं creditors payment period पे, यानि कि अपने suppliers को लगबग कितने दिन में ये payment कर रह है, इसका जो faith है market में वो बढ़ गया है, इसकी अपनी reputation बढ़ गई है, इसलिए इसके suppliers को जादा दिन का credit देने के लिए तयार हैं, अब debtors collection period, debtors collection period भी 31 दिन से बढ़के उंचार जनिया, 31 days से बढ़के 49 days हो चुका है, इसका मतलब इसे भी अपने buyers को जादा दिन के लिए उधार देना पड़ रहा है, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब है कि इसका एक reason यह हो सकता है कि market में competition बढ़ गया है, इसके कुछ competitors आ गए हैं जिसकी वजह से इसे क्या करना पड़ रहा है, इसे अपने ग्रहाकों को अपने उसमें रखने, अपने hold में रखने के लिए जादा दिन के लिए उधारी देनी पड़ रही है, तो इस तरह से debtors collection period हमारा बढ़ गया, तो अब हमने क्या किया, 21 के लिए हमने क्या किया, stock holding period जो की एक दिन का था, debtors collection period जो की 31 दिन का था, इनको add किया, यह हो जाते हैं 32 days, और 32 days में से जम creditors payment period घटाते हैं, 24 दिन का, त चास दिन, और इसमें से creditors payment period घटाते हैं, 40 दिन, तो यह हमारा working capital cycle या cash conversion cycle निकल पर आता है, 10 दिन का, चलिए, तो यह तो था working capital cycle calculate करने का तरीका, अब इसका जो एक impact पड़ता है, वो हमारे जब हम कोई firm हमरे पास CC limit लेने के लिए, working capital limit लेने के लिए आती है, तो उस पर इसका फर्क पड़ सकता है, कैसे पड़ सकता है, उसको समझते हैं चलिए, देखिए, यहाँ पर मैं एक blank को खोल लेता हूँ, मान लीजे, कि हम इसी firm की बात करें, यह firm ने 22-23 में sale की करी, 12 करोड की, और यह firm अब 23-23 में बोलती है हमसे, कि 23-23 में यह firm कहती है, कि 22-23 में 18- यानि कि 18 करोड की sale करेगी, अब क्या होता है, अगर हम general CC limit के norms पे चलते हैं, तो हम जो इसको limit दे सकते हैं, वो turnover का 25 परसंट दे सकते हैं, बशरते उसके पास, उसका 1-4 यानि कि जितनी limit हम देना चाहते हैं, उसका 1-4 उसके पास margin available हो, तो अब turnover, अगर उसने 23-23 में हमें turnover बोला कि projected turnover है, 23-23 का, वो 18 करोड है, तो इसका 25 परसंट हो जाता है, 4.5 करोड और margin जो available होना चाहिए, फर्म के पास में, वो इस margin का, यानि कि इस 25 परसंट का जो हमने निकाला है, यहाँ पे turnover, वो इसका 25 परसंट, यानि कि 450 का 25 परसंट, जो क्यों हो जाता है, लगभग, यह, 112.50 लाक, इतना margin गार available है उसके पास में, तो हम 4.5 करोड रुपे तक की limit उसको दे सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पर एक चीज समझने वाली है, वो यह, कि जो 25 परसंट का concept है, यह आया कहां से, 25 परसंट का concept यहां से आया, कि as a thumb rule, या as a convention, यह माना जाता है, कि किसी ब लिए लगबग 90 दिन का समय लगता है, तो इसलिए यहां पर 25 परसंट का turnover हम accept करते हैं, और उसके उपर हम working capital के limit को calculate करते हैं, लेकिन यहां हम कोई दिखाई दे रहा है, कि जो working capital cycle है, वो इसकी लगबग 10 दिन है, ठीक है, तो इस केस में, अगर हम 25 परसंट के हिसाब से, य यानि कि 4.50 लाख limit निकालते हैं, तो फिर 10 दिन का अगर working cycle है, तो फिर limit कितनी होनी चाहिए, 90 दिन के उपर अगर 4.50 लाख limit बनती है, तो 10 डेस की working cycle, यानि कि यह working cycle 1.9 रह गई इसकी, तो limit भी 1.9 हो जानी चाहिए, 1.9 का मतलब हो गया, 450 divided by 9, तो एक्षो जो limits की बनने यह लगभग 50 लाख रुपे ही बनने चाहिए, ना कि 4.50 करोड की, अगर आप इस 50 लाख से जादा की limit दे रहे हैं, तो आपको proper justification देना होगा, कि हम इतनी जादा limit क्यों दे रहे हैं, क्योंकि working capital cycle के साफ से, यह limit 50 लाख से जादा की justify नहीं होती है, अगर आपके पास कोई valid reason है, यह मानने का कि इस firm का working capital cycle बढ़ने वाला है, हो सकता है यह firm कोई नई production line अड़ कर रही हो, नया plant लगा रही हो, जिसकी वज़े से working capital cycle बढ़ रहा हो, जिसकी वज़े से इसको अपना stock holding period बढ़ाना हो, अपना creditors payment period कम करना हो, या debtors collection period बढ़ाना हो, देखिए तीनी कार इस firm यह चाहती है कि ज़्यादा stock पर पास रखे, ज़्यादा stock खरीदने पर हो सकता है, इसको कुछ discount मिलता हो, दूसरा यह हो सकता है कि अपने creditors को जिसको यह 40 दिन में payment कर रही थी, वह सकता है, अब यह firm चाहती हो, कि उसको कम सम्में payment कर दे, 10 दिन में payment कर दे, या advance पे म बढ़ने से working capital cycle बढ़ेगा, वही creditors payment period बढ़ने से working capital cycle घटेगा, creditors payment period अगर कम होगा, तो working capital cycle बढ़ेगा, तो अगर आपके पास को valid reason है, firm को valid reason आपको दे पाती है इस बात के लिए, कि उसको working capital cycle बढ़ने वाला है, इस लिए उसको ज़्यादा limit चाहिए, तो हम उसको ज़ एक्सल शीट की ज़रूरत है, तो इसका link आपको मिलेगा इस video को description में, नहीं तो आप हमें mail भी कर सकते हैं, as usual हमारा mail ID है phenologist for all at the rate gmail.com, आप इस पर mail करके भी हमसे एक्सल शीट ले सकते हैं, thanks for watching, bye bye and take care.